नमस्कार जैहन, वेलकम बेक टू माई चैनल, SPKC AIO आज हम करेंगे चैप्टर फोर, लीनियर एक्वेशन इन टू वेरियेबिल, दो चरों वाले रेखिक समिकर्ण इसमें लीनियर एक्वेशन क्या होता है, और वेरियेबिल क्या होता है, तो वेरियेबिल हमने पिछले अध्यायों में बताया भी है, तो यहाँ पे हम समझेंगे लीनियर एक्वेशन के बारे में, तो जैसा कि यहाँ परभासा बताई गई है, तो परभासा के अनुसार एक ज उसको हम AX plus BY plus C equal to 0 तो ये हमारा एक समीकड होता है तो समीकड का मतलब है जिसमें कि दौनों पक्ष समान हो इसमें दो पक्ष होते हैं दो Sides होती है तो इस Sides को हम कहेंगे Right hand side और इस Sides को कहेंगे हम Left hand side तो ये दायाँ पक्छ होगा और ये बायाँ पक्छ होगा तो जब भी हमें इस तरह का समीकर मिले तो इस में equal to 0 भी हो सकता है या हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं AX plus BY equal to C अब ये C हमारा negative भी हो सकता है और positive भी हो सकता है और हम यदि C को इस side में लाएंगे तो हम इसे BY plus यहां हम minus C भी लिख सकते हैं बरावर 0 यदि यहां plus है तो यहां minus होगा इसलिए यहां plus minus ना करके यहां constant के रूप में C कर देते हैं कि plus या minus दोनों का हो सकता है तो यहां plus माइनस का यह हो सकता है या हम इसको इस तरह से ब्यक्त कर सकते हैं कि यहां plus और यह plus या minus में होगा इसको हम general form में कहेंगे और इसमें A, B, C वास्त्विक संख्याएं हैं और A बराबर नहीं होगा इसमें 0 के और B बराबर नहीं होना चाहिए 0 के तो यह condition वाला जो समीकर होता है तो उसे ही हम दो चरों वाला रेखिक समीकर कहते हैं तो इसमें एक चर हमारी X के रूप में दी हुई है और दूसरी चर रासी हमें Y के रूप में दी हुई है तो यह हमारे दोनों यह चर हो जाएंगे और A, B और C यह constant होंगे तो यह हमारे constant कहलाते हैं यानि अचर तो variable वे होते हैं जिनकी की value वैरी होती रहती है यानि की बदलती रहती है और A और B, C यह constant value होती है यानि की इस्ठेर होती है और अचर value होती है इसे हम और भी अचर के माद्यम से लिख सकते हैं P लिख सकते हैं Q लिख सकते हैं जो constant के रूप में होगी और यह चर के रूप में XY लिख सकते हैं और जो बदलती हो value तो उसे हम और भी letters से इंगित कर सकते हैं तो यदि Y equal 0 हो तो जब Y के स्थान पे यहाँ 0 होगा तो यह हमारा समीकर बनेगा AX plus C equal 0 तो इसे हम कहेंगे एक चरवाला समीकर तो अब इसे हम graph के माद्यम से भी समझाएंगे तो जो बेतर डंग से आपको समझ में आएगा तो यह होती है horizontal line और यह होती है vertical line और यह हमारा एक तल कहलाता है तो इसमें यह चार quadrant होते हैं यानि चत्रोथांस होते हैं तो इसको हम X अक्ष बोलते हैं इसे X डैस बोलते हैं इसे Y और इसे Y डैस कहते हैं और यह हमारा मूल बिंदू होता है O और जिसके निर्दे सांग 0,0 होते हैं यह हम आपको पहले भी बता चुके हैं तो यहां यदि Y अक्ष पर कोई बिंदू यहां हम लें और उसकी दूरी मालो A है A बिंदू है तो इसका समीकर्ण बनेगा तो वो समीकर्ण हमारा X अक्ष के समानतर होगा इस तरह से यह लाइन बनेगी यानि रेखा बनेगी तो यहां हम लिख सकते हैं कि जब Y बरावर A हो तो यह X अक्ष के समानतर रेखा का समीकर्ण कहलाता है जब X बरावर A के रूप में दिया हो तो यह Y अक्ष के समानतर रेखा का समीकर्ण कहलाता है तो जब X बरावर A होगा तो X अक्ष पर हमने बिंदू मालो यह लिया तो यहां पर हमारी जो रेखा का समीकर्ण होगा जो रेखा खिचेगी तो वो इस तरह से Y अक्ष के समानतर रेखा होगी तो यह देखा हमारी Y अक्ष के समानतर होगी जब X बरावर A के रूप में समीकर्ण हो और जब X अच्ष के समानतर रेखा का समीकर्ण हो तो उसे हम Y बरावर A बोल देंगे अब इसके अलावा अब जो जनरल फॉर्म में समीकर्ण हमें मिलता है तो AX प्लस BY प्लस C इक्वल टू 0 के रूप में होता है और जब ऐसा समीकर्ण होता है तो इसके अपरमित रूप से अनेकों हल हमें प्राप्त होते हैं यहीं हम Y की यदि कोई वैलू रखेंगे तो X की हमें वैलू मिलेगी और X की कोई वैलू रखेंगे तो हमें Y की वैलू मिलेगी तो इस तरह से हम यदि Y की वैलू को वैरी करते रहेंगे तो X की वैलू भी हमें उसी प्रकार से मिलती रहेगी तो एक्स और वाई के हमें अनंत हल प्राप्त होते हैं और जो इसकी आलेख ही रेखा बनती है तो वो एक सीधी रेखा सदेव बनती है उसको हम सरल रेखा के नाम से भी जान सकते हैं अब इसमें यदि हम वाई बराबर यदि 0 रख दें तो हमारा ये सेस बचेगा AX प्लस C एक्वल टू 0 तो Y वराबर 0 होने पर ये X अक्ष का समीकर कहलाएगा तो यहां लिख देंगे हम अता Y वराबर 0 X अक्ष का समीकर होता है और यदि हम X बराबर 0 रखते हैं तो हमें ये BY प्लस C एक्वल टू 0 मिलेगा तो हम इसे लिख सकते हैं अता X बराबर 0 Y अक्ष का समीकर कहलाएगा और यदि AX प्लस C इक्वल टू 0 के रूप में एक चरवाला जब समीकर होगा तब समीकर का एक अग्दुती हल होता है और यदि यही दो चरवाला समीकर हो जाएगा तो समीकर के अपरमित रूप से अनेखल होते हैं और इसके अलावा यदि कोई समीकर Y इक्वल टू M X रूप का हो तो समीकरर मूल मिंदु से होकर जाने वाली सरल रेखा को निरूपित करता है जैसे कि यह मूल बिंदु हमें ओ दिया हुआ है और जब हमें Y इक्वल टू M X रूप का यदि समीकर मिलेगा तो उस समीकर की जो सरल रेखा होगी वो हमेशा मूल बिंदु से होकर के इस तरह से गुजरेगी या मान के अंसार इस तरह से भी हो सकती है इस तरह से भी हो सकती है या कहीं से भी गुजरेगी इधर से गुजरेगी तो भी ये मूल बिंदु से होकर के भी ये सरल रेखा का समीकर बनेगा कोई भी जो सरल रेखा है आलेक में अब इसपे जो बिंदूों से मिलकर की रेखा जो निरूपित होती है तो जो भी इसमें बिंदू होगा यकी प्रत्यक बिंदू उस रेखा के समीकर का हल होता है अब आलेक के अनसर रेखाया इस तरह से एक्शक्ष के समान तरबी हो सकती है या वाई अक्ष के समानतर भी हो सकती है तो इन पर इस्थित कोई भी बिंदू रेखा के समीकड का हल कहलाता है या हम इसे कह सकते हैं कि दो चरों वाले रेखिक समीकड का प्रतिक हल उस समीकड के आलेक पर इस्थित होता है अब हम उधारण के माध्यम से linear equation को और बहतर तरीके से समझ सकते हैं जैसे हमने एक equation लिया 2x plus y plus 1 equal 0 तो यहाँ पर हम ध्यान देंगे कि यह हमारी एक equation है क्योंकि जब भी हमें x और y की value यदि मालुम हो जाएगी तो उस value को हम x और y की जगा put करेंगे और यदि इसको हम solve कर देंगे तो हमें equal to 0 प्राप्थ होगा तो हम यह कह सकते हैं कि हमारा एक यह संतुलित समीकरड है यहनि equation के रूप में हैं और इसे हम plus 1 को minus कर दें तो 2x plus y equal to minus 1 तो हम इस तरह से भी लिख सकते हैं यानि x और y की हम value को रखेंगे तो हमें equal to minus 1 होगा तो भी यह हमारा एक समीकरड कहलाएगा तो अब यहाँ यदि हम इसका आले खीचें तो यहाँ आले के लिए माललो हमने एक box ले लिया और x और y दो चर लिये तो यदि हम यहाँ x की value माललो एक रखते हैं तो इनको यदि solve करेंगे तो 2 into 1 plus y equal minus 1 मिलेगा तो यहाँ हमें y equal to minus 1 2 अज़ा 2 और यह दूसी side में जाएंगे तो यह minus 2 हो जाएंगे तो यह y की value हमें minus 3 मिल जाएगे तो यहाँ हम 3 लिख सकते हैं और यदि इसी प्रकार से x की value यदि हम minus 1 रखते हैं 2 into minus 1 plus y वरावर minus 1 मिलेगा और इनका multiply करेंगे minus 2 होगा y equal to minus 1 होगा तो y equal to minus 1 और यह plus 2 हो जाएगा तो यह हमें value y की मिलेगी plus 1 तो यहाँ minus 1 यदि x रखेंगे तो y हमें plus 1 मिल जाएगा अब यदि हम x की value 2 रखते हैं x equal to 2 लेते हैं तो हमें यहाँ value रखेंगे 2 तो 2 into x की स्थान पे हम 2 रखेंगे plus y equal to minus 1 हो जाएगा तो 2 जब 4 होगा plus y equal to minus 1 होगा और y equal to minus 1 minus 4 हो जाएगा तो y equal to minus 5 हो जाएगा तो यदि हम यहाँ पर 2 रखेंगे तो हमें minus 5 मिलता है अब इस आलेक में हम देखेंगे कि हमारी जो रेखा है वो किस तरह से इसमें खीची जा सकती है तो यहाँ हम इनके x और y पर एक समान दूरी लेकर के उनके निर्दे सांग लिख सकते हैं तो यह हमारा धनात्मक अक्ष होता है यह धनात्मक होता है और यह y और रडात्मक होता है और यह नीचे की और minus होता है तो 1, 2, 3, 4, 5 इसी तरह हम समान दूरी पर इधर भी लखेंगे 1, 2, 3, 4, 5 इसी तरह से हम यहाँ रखेंगे और यह y डेस अक्ष पर भी हम रख लेते हैं अब इसके आधार पर हम यहाँ आले खीचेंगे तो यहाँ देखेंगे x equal to 1 है तो 1 plus है तो यहाँ यह 1 होगा और y equal to minus 3 है तो y यहाँ यह नीचे मिलेगा हमें तो यह minus 3 मिलेगा अब इन दोनों दूरियों को हम परस पर मिलाएंगे तो यह हमें यहाँ मिलेगे तो यह बिंदू हमारा होगा जहाँ पर हमें x 1 होगा और y minus 3 होगा तो यह निर्दे सांख हमारे x और y के निर्दे सांख मिल जाएंगे तो इस तरह से हमें एक बिंदू मिला मालो इससे हम a बोल देते हैं आप देखेंगे minus 1 तो minus 1 हमें यह x वाला इधर मिलेगा और plus 1 और y equal to plus 1 है तो plus 1 हमें y का यह यहां मिलेगा तो इन दोनों दूरियों को हम मिलाएंगे x अच्छ से लंवद दूरी और y अच्छ से लंवद दूरी को यहां मिलाएंगे तो यह हमें निर्दे सांख मिलेगे इसके minus 1 और plus 1 तो इसे हम b बिन्दू बोल सकते है अब तीसरा जो निर्दे सांख मिलेगा हमें वो 2 x equal to 2 है और y equal to minus 5 है तो x equal to 2 यानि धनात्मक है तो यह 2 होगा और y धनात्मक है minus 5 है तो minus 5 पिया मिलेगा तो 2 यानि की x से दूरी को हम बढ़ाएंगे आगे और y से दूरी को बढ़ाएंगे तो हमें यहां x और y के बिन्दू मिल जाएंगे तो यहां लिख देंगे हम 2 minus 5 अब इन्हें बिन्दूओं को यदि हम मिलाएं तो यह देखा हमारी एक बन जाएगी यहां से पट्री का उपयोग करके और ग्राप का उपयोग करके बनाएंगे तो हमारी accurate रेखा उसमें पता चलेगी कि यह मूल बिन्दू से जा रही है कि नहीं जा रही है तो यहां एक समझाने के एसाब से हमने अनमानित रूप से बनाया है तो हमारी यह रेखा का समीकर जो है वो इस रेखा के रूप में परदर्सित होगा तो इसको हम नाम दे देंगे एल रेखा तो इस प्रकार से हमें इस ग्राप पर एक सरन रेखा प्राप्त होगी और इसके अनंतता अनेखा लो सकते है यहां बढ़ा के जो भी बैलू लेते जाएंगे एक्स की तो हमें वाई की बैलू प्राप्त होती जाएगी लेकिन जो भी हल प्राप्त होगा वो सारे हल हमें इसी रेखा पर ही प्राप्त होगे तो ये हुआ हमारा निस्कस रूप में कि जब भी दो चरवाला कोई समीकर्ण होगा तो उसकी एक सरल रेखा खीची जाएगी और उसके प्रत्य एक बिंदू उस रेखा के समीकर्ण का हल होगा तो हम कोई भी उधार ले सकते हैं तो रेखा हमारी इधर से भी खीच सकती है इधर से भी खीची जा सकती है अब यदि हम y वराबर mx इस रूप का यदि कोई समीकर्ण लेंगे तो ऐसी रेखा हमेशा मूल बिंदू से होकर ही गुजरेगी तो जैसे हमने मानलो यहां 3x प्लस y एक्वल टू 0 लिया तो यहां पर हम यह y वराबर माइनस 3x हो जाएगा तो यह हमें इस तरह से प्राप्ठ हो जाएगा तो यहां m की value माइनस 3 हो जाएगी तो अब यदि इनको हम ग्राफी रूप में देखेंगे तो इसको भी हम हल करेंगे X और Y लेंगे और इनके हम दो मान ले लेते हैं तो यदि हम यहाँ X एक्वल टू माइनस 1 लेते हैं तो Y एक्वल टू हमें मिलेंगे 3 इन्टू माइनस 1 यानिकी 3 तो यहाँ 3 मिल जाएगा और यदि हम X प्लस 1 लेते हैं तो हमें Y एक्वल टू माइनस 3 इन्टू 1 यानि माइनस की 3 मिलेंगे यह तो अब यदि से हम इस तल पर आलेखित करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारी जो लाइन है वो मूल बिंदू से ही गुजरेगी तो यहाँ यदि X माइनस 1 लिया हमने ये X माइनस 1 हुआ तो Y प्लस 3 है तो Y प्लस 3 हमारा ये होगा तो हम इसको एक दूसरे की लंबवा दूरी को मिलाएगी तो जो हमें यहाँ मिलेगी तो यहाँ ये बिंदू हो जाएगा हमारा माइनस 1 और 3 और दूसरा बिंदू जो मिलेगा हमें X इक्वल टू 1 होगा और Y इक्वल टू माइनस 3 होगा तो Y माइनस 3 तो X इक्वल टू प्लस 1 यहाँ होगा और Y माइनस 3 होगा तो वो यहाँ होगा तो ये बिंदू हमें यहां मिलेगा अब यदि इनको हम दोनों को मिलाएंगे तो ये हमारी रेखा ये मूल बिंदू से हो करके इस तरह से निकलेगी तो इस तरह से ये हमारी रेखा जो खिचेगी तो वो मूल बिंदू से O से यहां से हो करके ही गुजरती है तो हम समीकड को यहां लिख सकते है 3X प्लस Y इक्वल 0 यानि कि यह हमारा Y इक्वल टू माइनस 3X या Y इक्वल टू M X के रूप का है तो हमारी जो रेखा है वो मूल बिन्दू से हो करके गुजर रही है अब यदि हमें X वराबर A या Y वराबर A के रूप में कोई समीकड दिया हो तो उसको हम किस तरह से आलेक पर बनाएंगे तो यहां हम फिर से Y अक्ष और X अक्ष लेते हैं तो यहां जैसे हमें कोई समीकड दिया हो और सिर्फ लिखा हो X एक्ष इक्वल टू 3 तो इसको हम किस तरह से इस आलेक में खीचेगे तो यहां देखेंगे X हमारा धनात्मक है तो धनात्मक यानि इस अक्ष पर हमें ये 3 मिलेंगे और यहां कोई वैलू हमें नहीं Y की पता है तो जो भी रेखा अमारी खिचेगी तो वो रेखा अमारी Y अक्ष के समानतर होगी तो इस तरह से हम ये रेखा खीच देंगे तो ये Y अक्ष के समानतर होगी और यदि हमें यहां दे दिया Y equal to minus 2 तो minus 2 Y की वैलू रडात्मक है तो Y हमें ये अक्ष मिलेगा और ये minus 2 हमें यहां मिलेगा तो सिर्फ यहां 0 होता है तो यहां minus 2 मिलेगा और हमें कोई अक्ष का मान नहीं दिया है तो हम इसको इस तरह से ये हमारी बिंदूओं की लाइन होगी तो ये रेखा का समीकड़ को प्रदस्चित करेगा तो ये हमारी y equal to minus 2 के लिए हुई और ये रेखा हमारी x equal to 3 के लिए हुई तो इस तरह से कोई भी बिंदू हमें यदि मिलेगा x और सिर्फ y के रूप में तो उसे हम आलेक पर इस प्रकार से बनाएंगे इसके अलावा हम exercise को करेंगे तो हमें और भी express हो जाएगा तो ये हमारा एक introduction था